Hello friends, welcome to weekly analysis of MCX gold and silver. दोस्तों अगर आप लोग पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तब जो है आप लोग प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोगों से रिक्वेस्ट है आप लोग जो है लाइक और कमेंट भी करते रहिएगा। दोस्तों अभी हम लोग गोल्ड और सिल्वर के मूवमेंट को समझने के लिए डॉलर इंडेक्स का एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों डॉलर इंडेक्स के डेली चार्ट में हम लोग देख सकते हैं dollar index last six trading session से 104 और 104.50 के रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों 104.50 के ऊपर 105 डॉलर इंडेक्स के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है। और दोस्तों 104 के नीचे 103.50 डॉलर इंडेक्स के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। उसी हिसाब से दोस्तों डॉलर इंडेक्स वीकली क्लोजिंग के हिसाब से स्ट्रॉन्ग है। और दोस्तों as per fundamental analysis strong dollar index gold और सिल्वर के लिए निगेटिव न्यूज होता है। दोस्तों हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया था फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में इंडियन टाइम के अनुसार 6 पीएम को यूएस कोर पीसी प्राइस इंडेक्स का डेटा आया था। और दोस्तों ये डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए न्यूट्रल था और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर के लिए भी न्यूट्रल था। दोस्तों उसके बाद US core PC price index year over year का भी डेटा आया था और दोस्तों ये डेटा भी डॉलर इंडेक्स के लिए न्यूट्रल था और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर के लिए भी न्यूट्रल था। और दोस्तों आज इंडियन टाइम के अनुसार 7 एएम को चाइना का मैन्युफैक्चरिंग परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स का डेटा आया था। और दोस्तों चाइनीज मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का एक्चुअल डेटा फोरकास्ट डेटा से और प्रीवियस डेटा से बहुत ही अच्छा आया था। और दोस्तों ये जो अपडेट है ये सिल्वर के लिए बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। दोस्तों किसी भी सेक्टर का पीएमआई डेटा अगर 50 से ऊपर आता है इसका यह मतलब होता है दोस्तों कि ये जो सेक्टर है ये एक्सपांड कर रहा है। और दोस्तों क्योंकि चाइना वर्ल्ड का मैन्युफैक्चरिंग हब है और दोस्तों सिल्वर एक प्रीशियस मेटल के साथ साथ इंडस्ट्रियल मेटल भी है, उसी हिसाब से दोस्तों सिल्वर और साथ में कॉपर और जिंक जैसे बेस मेटल का डिमांड भी आने वाले समय में बढ़ने वाला है। दोस्तों पहले हम लोग MCX silver का एनालिसिस कर लेते हैं और उसके बाद MCX gold का एनालिसिस करते हैं। दोस्तों MCX mini, MCX micro और MCX मेगा का जो प्राइस डिफरेंस है ये प्लस माइनस फिफ्टी पॉइंट्स का होता है। और दोस्तों तीनों स्क्रिप्ट का जो मूवमेंट है ये ऑलमोस्ट सेम होता है। और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग सिल्वर मिनी के एनालिसिस से सिल्वर माइक्रो और सिल्वर मेगा में भी ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो MCX silver के फोर आवर के चार्ट में हम लोग देख सकते हैं 74,400 सिल्वर के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और दोस्तों 74,400 के नीचे 74,200, 74,200 के नीचे 74,000 और 74,000 के नीचे 73,800 सिल्वर के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस नीचे जाता है तब जो है इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल पे प्राइस को फिर से बाउंस मिल सकता है। दोस्तों फोर आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 75,200 सिल्वर के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। दोस्तों 75,200 के ऊपर 75,600 और 75,600 के ऊपर 76,000 सिल्वर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 75,200 के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और उसी हिसाब से दोस्तों 75,200 के ऊपर 75,600 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट। 75,600 के ऊपर 76,000 बनने वाला है सेकेंड टारगेट। और दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 76,000 के ऊपर सस्टेन करता है और इसके ऊपर फोर आवर का या डेली कैंडल फॉर्म करता है तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 73,800 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ब्रेक कर देता है तब जो है सिल्वर में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिख सकता है। दोस्तों सिल्वर के डेली चार्ट में हम लोग देख सकते हैं 73,800 से 74,000 का जो रेंज है यह सिल्वर के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 73,800 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है और इसके नीचे फोर आवर का या डेली कैंडल फॉर्म करता है तब जो है हम लोग डाउन साइड पे 73,200, 73,200 के नीचे 72,800 और 72,800 के नीचे 72,500 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 76,000 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है और इसके ऊपर सस्टेन करता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल पे 76,800 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों आने वाले समय में अगर 76,800 का रेजिस्टेंस भी ब्रेक हो जाता है, तब जो है हम लोग 78,000 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों आने वाले समय में अगर MCX silver 78,000 के ऊपर और फॉरेक्स सिल्वर 26 डॉलर के ऊपर सस्टेन करता है, तब जो है सिल्वर में स्ट्रॉन्ग बुल रन शुरू हो सकता है। रहा MCX silver का कंप्लीट एनालिसिस। अभी हम लोग MCX gold का एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों क्योंकि गोल्ड मिनी का अप्रैल का कॉन्ट्रैक्ट नेक्स्ट वीक को एक्सपायर होने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों हम लोग गोल्ड मिनी के मई मंथ के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का एनालिसिस करने वाले हैं। दोस्तों MCX gold के मंथली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं गोल्ड ने मंथली चार्ट पे स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दे दिया है। और दोस्तों हम लोग गोल्ड के वीकली चार्ट पे भी देख सकते हैं गोल्ड ने वीकली चार्ट पे स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दे दिया है। और उसी हिसाब से दोस्तों अगर आप लोग MCX gold या फॉरेक्स गोल्ड के डेली, वीकली या मंथली चार्ट को एनालाइज करते हैं, तब जो है गोल्ड ने तीनों टाइम फ्रेम में स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दे दिया है। और उसी हिसाब से दोस्तों गोल्ड में स्ट्रॉन्ग बुल रन चल रहा है। और दोस्तों आने वाले समय में अगर गोल्ड 66,000 के नीचे फोर आवर के चार्ट पे या डेली चार्ट पे क्लोजिंग करता है, तभी जाकर हम लोग होल्डिंग बेसिस पे गोल्ड में सेल पोजीशन ले सकते हैं। तो यह रहा MCX gold का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करता हूं आज का एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.